यहाँ तो बिल्कुल भी रोड नहीं दिख रही, मिट्टी मिट्टी है। ऊपर से वही जो मेरे को डर था बारिश की वजह से भाई कीचड़ बनेगा भी ये सारा। चाइना में हमें नहीं दिखी थी फॉर्चूनर, लेकिन यहाँ पे ये देखो, ये रही है फॉर्चूनर भाई, भर भर के फॉर्चूनर ही फॉर्चूनर है पूरे लाओस। पहले दिन ये गाड़ी फंसा दी भाई लाओस में। <laughs> क्या ही है यार किस्मत हमारी। भाई साहब पूरा का पूरा ट्रक पलटा पड़ा। मैं कह रहा था ना ये बारिशों में काफी खतरनाक हो जाता है सीन। भाई साहब यहाँ के वेदर का तो कुछ नहीं पता, कभी भी बारिश शुरू हो जाती है। अभी रुकी थी और अब फिर शुरू होगी। चार बोतल वोट का काम मेरा रोज का। और राइट में देखो आपको दिख रहा है इंद्रधनुष भाई, रेनबो निकला हुआ है। मम्मी ने मारा आज? हाँ हाँ मम्मी ने मारा आज। मैंने कहा इंडिया से, तो कह रहे कहाँ जा रहे हो? मैंने कहा ऑस्ट्रेलिया। कह रहे ओ ऑस्ट्रेलिया। मतलब इतने छोटे से गांव में भी तगड़ा वाईफाई दे रखा है भाई, बढ़िया। ये देखो स्पीड टेस्ट करता हूँ। भाई साहब होटल के रूम से नज़ारा देखो क्या मस्त आ रहा है, पूरे ऊंची ऊंची बिल्डिंग है। जस्ट हम लाओस और चाइना के बॉर्डर पे ही है, आपने व्लॉग देखा होगा कल वाला। और वो खड़ी है सामने अपनी scorpio-n. कल का दिन भाई मैंने पूरा रेस्ट किया, कुछ भी शूट नहीं किया, गाड़ी वाड़ी साफ कर ली थी, सारा लगेज ऊपर निकाल के ले आए। देखो सारे के सारे बैग भाई इसी रूम में, अभी ले जाने में हालत खराब होएगी। बाकी यार एक और नया दिन, एक और नई जर्नी। आज है 16 जनवरी 2024। मैं हूँ अभी लाओस के खूबसूरत शहर बोटन में, जो कि भाई जस्ट चाइना बॉर्डर पे ही है। एंड आप देख रहे हो भाई नमस्ते ऑस्ट्रेलिया रोड ट्रिप का एक और नया एपिसोड। इस ट्रिप में हम निकले हुए इंडिया से ऑस्ट्रेलिया बाय रोड अपनी scorpio-n को लेके 110 दिनों के लिए, जिसमें हम भाई 11 से भी ज्यादा देश कवर करेंगे एंड 25,000 किलोमीटर चला के गाड़ी को पहुंचेंगे ऑस्ट्रेलिया में। तो बहुत ही एपिक वाली रोड ट्रिप है। जैसे आपने लंदन ट्रिप को सपोर्ट दिखाया वैसी भाई लाइक शेयर कमेंट और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब। एंड वो देखो भाई गाड़ी के आसपास भीड़ लगी पड़ी है, लोग देख रहे हैं कि कौन है ये इंडिया से ऑस्ट्रेलिया आ गए। पूरी रेकी चल रही है गाड़ी की अच्छे से। सबसे पहले तो भाई बैगों को नीचे ले जाया जाए, व्लॉग तो बनाया ही नहीं जाएगा, इतना सामान है हाथ में कैसे पकड़ूंगा। तो सीधा गाड़ी के वहीं मिलता हूँ आपको। अरे भाई मुझे नहीं पता था यहाँ पे ये भी मिल जाएंगे, इन्हीं को बुला लेते हैं ना ऊपर सीधा। सारे बैग हम लिफ्ट में नीचे तक लेकर आए। चलो अब यहाँ से गाड़ी तक तो सोल्यूशन हो गया अपना, बढ़िया है। तो इन्होंने यार 100 चाइनीज़ युआन का वो लिया था सिक्योरिटी डिपॉजिट, पर जो पर्ची दी थी वो खो गई है। अब पता नहीं ये पैसे देंगे या नहीं, 1200 रुपये बनते हैं इंडिया के, दे तो देने चाहिए वैसे, कह दूंगा भाई खो गई क्या करें। भाई ये तो डिपॉजिट देने के लिए पर्ची वर्ची भरवा रहे हैं, नाम नंबर आपको नहीं दिखा सकता। चलो भाई मिल गए अपने 1200 रुपये, नुकसान नहीं हुआ। अच्छे लोग हैं, मतलब फ्रेंडली है लाओस के लोग ना, काफ़ी ऐसे बात भी हंस हंस के करते हैं, बिल्कुल भी ऐसे वो नहीं दिखता शक्ल पे, ऐसे होता है ना चिड़चिड़ापन सा। तो बढ़िया था। चाइना में मेजोरिटी लोग अच्छे मिले, यहाँ पे भी। और लाओस बॉर्डर पे ना एक्चुअल में चाइनीज़ टूरिस्ट बहुत है, क्योंकि इनके लिए भी वीज़ा ऑन अराइवल है, तो काफ़ी लोग आते हैं घूम के जाते हैं फिर यहाँ से।
और इसके अलावा क्या मैं बता रहा था, बोटन ये जो शहर है ना, ये अब घोस्ट टाउन बन चुका है भाई। पहले यहाँ पे बहुत बड़े बड़े कैसीनोज, क्लब्स और होटल हुआ करते थे, बट अब सब कुछ बैन हो गया है, तो इसलिए थोड़ा सा टूरिज़्म, थोड़ा नहीं काफ़ी टूरिज़्म कम हो गया, वरना पहले बहुत लोग आते थे। और कल रात आई है भाई बारिश, और उस बारिश में ये दो लेक्सस मस्त नहाई है। लेक्सस के साथ साथ भाई अपनी गड्डी भी, scorpio-n भी नहा ली है, बट इतनी अच्छे से साफ़ नहीं हुई है। थोड़ा सा भी ये वाला पार्ट जो है ना धुलवाना पड़ेगा ताकि चमक जाए बिल्कुल। चाइना में जब भी थे ना हम, एक दो दिन बारिश आई है, वो भी बहुत मामूली सी, जरा जरा सी, लेकिन यहाँ पे लग रहा है तगड़ी बारिश आई है। और ये दो तीन बजे तक तो मैं उठा था, उसके बाद ही आई होगी शायद से, चार बजे, चार बजे आई है, सोहन बता रहा है। एंड होटल में देखोगे ना आप भाई, हर जगह पे हाथी हाथी आपको बहुत दिखेंगे, क्योंकि उसके पीछे का रीज़न है भाई लाओस अपने एलिफेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। यहाँ पे आपको बहुत हाथी देखने के लिए मिलते हैं, इसलिए जब हम चाइना बॉर्डर पे भी जो होटल में रुके थे ना रात को, वहाँ भी हाथी थे, लाओस की वजह से ही थे वो। और यहाँ भी आपको हाथी हाथी दिखेंगे। एंड जैसे कि आपको पता है भाई हमारे गाइड जा चुके हैं, अब गाइड हमारे साथ नहीं होंगे यहाँ पे, तो ये पूरी सीट अब मस्त बेड बन गई है वापस से, जब चाहूँ मैं रास्ते में सो सकता हूँ रोक के गाड़ी को। और ये कूड़ा है भाई फेंकना है। और जो हमारे गाइड का बैग था ना भाई, अब वो कुछ भी जुगाड़ हो नहीं पाया, तो उनके जो जैकेट वैकेट थी वो हमने सब छोड़ दी होटल में ही, और खाली बैग वैग रख लिया अपना सामान डालने के लिए, उनसे बात करके ऑब्वियसली, क्योंकि अब कोई चारा ही नहीं था ना, वो कुछ कर पा रहे थे ना हम वापस चाइना जा सकते थे देने। ओ भाई बादल गरज रहे तगड़े लेवल के हैं, बारिश आएगी फिर से। तो आज थोड़ा सा रिस्की मैटर होने वाला है, क्योंकि भाई हमें जाना है आज बोटन, ये जो शहर है यहाँ से इनका एक और शहर है बहुत बड़ा, लुआंग प्रबांग करके, जो कि, कि भाई अराउंड यहाँ से 200 समथिंग किलोमीटर है, बट गूगल मैप दिखा रहा है भाई साढ़े सात आठ घंटे। तो आप समझ लो ढाई सौ तीन सौ किलोमीटर के लिए आठ घंटे का मतलब है बहुत गंदी रोड होने वाली है। हो सकता है गड्ढों वाली रोड हो या फिर पहाड़ी इलाके ज़्यादा हो, टर्न ज़्यादा हो, पहाड़ी इलाका तो खैर है ही यहाँ पे। तो बारिश आ गई ना तो उस रास्तों में और हालत ख़राब होएगी, मिट्टी जब कीचड़ बनेगा ना, बर्फ़ तो नहीं होगी यहाँ, गर्मी है अट्ठाईस डिग्री, बट बारिश में थोड़ा रिस्की मैटर हो जाता है, इसलिए जल्दी जल्दी चलते हैं। एक ये सूटकेस रह गया भाई, ये और रखना है। लेट्स गो प्रावा, लेट्स गो, चलो भाई। अच्छा जी सोहन चलाएगा आज गाड़ी, ओए होए ओए होए। <laughs> नहीं उसको आती नहीं है, मतलब चलानी आती है हल्की फुल्की, बट इतनी प्रोफेशनली नहीं आती ना, लाइसेंस है अभी उसके पास, तो हल्का फुल्का बैक वैक कर लेता है, ये देखो तो बैक कर देगा, बट चला नहीं पाता। पूरी ट्रिप में मुझे ही चलानी पड़ रही है भाई। पच्चीस हज़ार किलोमीटर सोचो मैं चलाऊंगा भाई लगभग सौ या एक सौ दस दिनों में, जैसे कि हमने लिखवा रखा है यहाँ पे। बट क्रेज़ी लगती है ना गाड़ी अपनी, साफ़ हो जाएगी तो और मस्त लगेगी। अरे यार हवा कम लग रही है मुझे टायरों में थोड़ी सी, देखते हैं अगर मीटर में दिखा रही होगी तो मैं फिर कर लूँगा। ब्रेक लगाओ, ब्रेक ठोकनी नहीं है भाई पीछे, क्या कर दे पे हो, आने दो आने दो आने दो आने दो आने दो, चलने दो चलने दो। क्या कर रहे हो भाई, गियर तोड़ोगे क्या? ओए भाई साहब आने दो आने दो, धीरे धीरे पूरी घुमाओ, पूरी पूरी घुमाओ इधर। टोयोटा की गाड़ियाँ भाई काफ़ी सारी हैं, लाइन से देखो ना बहुत सारी आपको दिखेगी यहाँ पे। चलो जी चलो चलते हैं, कूड़ा वूड़ा सारा फेंक दिया है, गाड़ी अपनी अंदर से तो साफ़ है अच्छे से, बाहर से बस धुलवानी पड़ेगी। अरे यार ये तार निकल गई डैश कैम वाली ना, शीशा अच्छे से साफ कर लेते हैं।
<laughs> देखा टैलेंट होता है, ये भी हर किसी में नहीं है। यहाँ पे भाई पार्किंग का इशू नहीं है कि नंबर प्लेट से ही खुलेगी है, देखो अपने आप सेंसर लगे हुए हैं, खुल जाती है, गार्ड बैठा हुआ है वो खोल देता है भाई, तो इतनी दिक्कत नहीं होती। एंड फ्री पार्किंग है लाओस में भी। होटल के हमने तीन हज़ार रुपये पर नाइट पे किए थे। ये सामने ही तो है स्टोर, ले आओ सोहन, सामने से ही ले आओ पकड़ के, यहीं रोक लेता हूँ भाई मैं गाड़ी।
लो जी तो आ गए हैं गाड़ी से बाहर, यहाँ से ले लेते हैं पानी की बोतलें। हेलो हेलो, वाटर बोतल। तो भाई अंकल जी ने तो पूरी पेटी उठा ली है और अंकल जी चले गाड़ी की तरफ। इस साइड।
कल हम थोड़ा सा ट्रैवल कर रहे थे ना, कल नहीं परसों, तो गूगल मैप भी ढंग से यहाँ काम नहीं कर रहा था चाइना की तरह। तो देख रहा हूँ मैं गूगल पे कि कौन सी मैप की एप्लीकेशन बेस्ट है लाओस के लिए, फिर वही सेट करके जाएंगे। साथ में थोड़ी सी आइसक्रीम भाई, अब गर्मियाँ आ गई है यहाँ पे तो, हालांकि आज तो थोड़ा ठंडा ही माहौल है, बट खा सकते हैं आइसक्रीम, गला ख़राब नहीं होगा। हाँ हाँ मज़ा आ गया स्वाद। भाई कोई ऐप नहीं मिली, पूरा गूगल छान लिया, तो अब गूगल मैप के थ्रू ही जाना पड़ेगा। इसमें थोड़ा सा ये नोटी हो जाता है, बट क्या करे, ऑप्शन ही नहीं। और बाहर देखना भाई साहब अंधेरा सा होने लग गया दोपहर को ही, अभी तो साढ़े बारह बजे है सिर्फ, बताओ। चलो जी चलो, जर्नी शुरू करें अपनी आज की। जय श्री राम। भाई सही में यहाँ तो रोड ही नहीं है देखना, या तो ये हाईवे की तरफ रास्ता जा रहा है इसलिए थोड़ा कच्चा है, हाईवे हाईवे जो होंगे वो बने हुए होंगे, और यहाँ तो बिल्कुल भी रोड नहीं दिख रही, मिट्टी मिट्टी है। ऊपर से वही जो मेरे को डर था बारिश की वजह से भाई कीचड़ बनेगा भी ये सारा। अबे बंद है, है ना, वो बंद है भाई,
हाँ बंद बंद है या इससे इसके ऊपर ही जाना है?
बंद कर रखा है इन्होंने शायद से।
मेरे हिसाब से तो इसके ऊपर जाना, देखो टायर मन।
हाँ ऊपर ना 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 ऊपर नहीं चढ़ पाएगी, वो बाइक वाले गए होंगे। बंद कर रखा भाई ये, मुझे लग रहा है शॉर्टकट ना लेना लोग हाईवे के लिए, इसलिए इन्होंने ये मिट्टी डाल के बंद ही कर दिया रास्ता, और हम गलत आ गए। ये गूगल मैप ना फंसवाएगा सही में। वहाँ आगे से है भाई रास्ता। पहले दिन ये गाड़ी फंसा दी भाई लाओस में। <laughs> क्या ही है यार किस्मत हमारी। इधर से ले लूँ, यहाँ से ले लेते हैं भाई, कुछ नहीं पता चल रहा। गूगल मैप तो धोखेबाज है सही में, चाइना में तो गंदे वाला धोखा देता ही था, यहाँ भी देगा। ओ भाई साहब पानी पानी हर जगह, फंस ना जाए भाई, यहाँ तो ट्रैक्टर भी नहीं बुला पाएंगे। चढ़ गई भाई, ओए होए, फोर बाई टू में ही चढ़ गई भाई, फोर बाई फोर लगाने की जरूरत ही नहीं है सानू। क्या बात है भाई, स्कॉर्पियो है ना, स्कॉर्पियो की है स्कॉर्पियो। चलो जी, ओए होए होए होए, लेट्स गो। यहाँ से है भाई हाईवे का रास्ता, ट्रक आ रहे हैं बहुत सारे जो चाइना से आ रहे होंगे शायद, तो थोड़ा ध्यान से हाईवे पे चढ़ना होगा क्योंकि हमें लेना है पीछे यू टर्न। चलो इस ग्रीन वाले ट्रक को और निकलने देते हैं, फिर ले लूँगा मैं। पाजी जाने देना सानू भी, ओ पाजी इंडिया से आए सी, टूरिस्ट है। चल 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 चल, निकल जा निकल जा निकल जा निकल जा निकल जा रे, निकल गए रे निकल गए। लेट्स गो भाई, फाइनली जाके हाईवे पे चढ़े। मेरे को तो लगा था वैसी गंदी गंदी रोड मिलेगी, बट ठीक है यहाँ पे तो भाई बने हुए हैं थोड़े चौड़े हाईवे। हाँ अभी के लिए बने हुए हैं भाई, आगे का नहीं पता क्या होगा क्या नहीं।
भाई अभी तो चले ही कितना थे, ये क्या आ गया, टोल टैक्स है क्या यहाँ का? ये लग तो टोल टैक्स ऐसा ही रहा है भाई। टोल टैक्स ले क्यों रहे हो जब रोड ही नहीं तुमने बना रखी? कस्टम का है यार यहाँ तो, क्या कर रहे हैं, चेक तो नहीं कर रहे। जाए क्या, किसी ने कुछ रोका ही नहीं भाई, फाटक भी खुला पड़ा है, निकल लो फिर और क्या। पता नहीं भाई क्या था ये, टोल टैक्स भी नहीं था, कस्टम का बोर्ड लग रहा था बस वहाँ पे। कसम से भाई बहुत बुरा हाल है सड़कों का, ऐसा फील हो रहा है कि नेपाल से गए चाइना, चाइना से वापस नेपाल आ गए, क्योंकि वहाँ भी ऐसी सड़कें थी और यहाँ भी टूटी हुई। और चाइना की तो भाई बिल्कुल ही ऑपोजिट, इतनी मस्त मस्त रोड। एंड इंडिया की तरह ये देखो भाई स्कूटर में लोग छतरी लेके जा रहे हैं। जुगाड़ तो भाई सेम ही है पूरी दुनिया में है। और थोड़ा सा ओवरटेक को लेके यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि ट्रक्स बहुत चल रहे हैं भाई इस वाली रोड पे, और हमें ओवरटेक तो करना ही पड़ेगा। ये चलती है दस बीस की स्पीड में ट्रक्स, तो इनके पीछे पीछे अगर चलेंगे तो भाई फिर लुआंग प्रबांग ना पाँच दिन बाद ही पहुंचेंगे, आज तो पहुंचने से रहे। वैसे कोशिश तो आज की भी नहीं है, आज हमें इंजॉय करना है, रोड्स देखनी है, यहाँ का नज़ारे देखने हैं, और जितना कवर हो पाएगा उतना ही कवर करेंगे। अंधेरा होने से पहले पहले, अंधेरे में नहीं चलाएंगे भाई, First Day है ना ऐसे अनजान कंट्री, तो थोड़ा रिस्की मैटर हो जाता है इसलिए। फॉर्चूनर, हाईलैक्स, लैंड क्रूज़र और लेक्सस, यही गाड़ियाँ भाई ज़्यादा दिख रही है, क्योंकि रोड भी आप देख सकते हो यहाँ की। ये देखो फॉर्चूनर जा रही भाई, काफ़ी फॉर्चूनर है। चाइना में हमें नहीं दिखी थी फॉर्चूनर, लेकिन यहाँ पे ये देखो ये रही एक फॉर्चूनर भाई, भर भर के फॉर्चूनर ही फॉर्चूनर है पूरे लाओस में। एंड पहले दिन ही भाई लाओस में तगड़ी बारिश ने हमारा स्वागत किया है कि तुम लोग इंडिया से गाड़ी चला के आए हो, चलो मैं ही धो देती हूँ तुम्हारी गाड़ी है, बारिश ने ये कह दिया। बट अगेन भाई मजाक से हट के काफ़ी रिस्की मैटर हो जाता है बारिशों में, स्पेशली इस तरह की रोड पे जहाँ पर इतनी ज़्यादा गड्ढे और मिट्टी मिट्टी होती है ना, तो इसलिए सेफ्टी फर्स्ट भाई। बारिश के मज़े तो चलो इंडिया में भी ले लेंगे, कोई नहीं। भाई साहब बहुत तेज़ हो गई है बारिश, विजिबिलिटी बिल्कुल मतलब समझ लो जीरो के बराबर ही है, थोड़ा आगे तक का दिख ही नहीं रहा है। विंडशील्ड जितनी मर्जी साफ होती रहे बट पानी एकदम से आए जा रहा है भाई, और धुंधला धुंधला। डीफोगर ऑन करा था मैंने जब, ये देखो अभी डीफोगर में नहीं है। ऊपर से ट्रक भाई, इन रास्तों में वैसी खतरा होता है, ट्रकों को देख के और फट जाती है, इतने बड़े बड़े ट्रक से होते हैं और रास्ते पतले पतले से। खैर यहाँ तो इतनी चौड़ी रोड तो है कि दिक्कत इतनी ज़्यादा हो नहीं रही। अभी एक गांव आएगा नैम फैंग वन करके, तो जैसी कोई गांव शुरू होने वाला था ना, यहाँ पे भी टर्की और यूरोप की तरह पहले ही बोर्ड लिखा आ जाता है और बोर्ड के जस्ट सौ दो सौ मीटर पे वो गांव शुरू हो जाता है। जैसे ये देखो भाई, ज़्यादा कुछ बड़ा नहीं है, गिनती के मेरे ख्याल से तीन चार घर ही होंगे इस तरह का फार्म हाउस सा बना रखा है किसी ने तो। एंड एक दो घर वो रहे बस आगे, इतना ही है बस, ये खत्म भी हो गया गांव। सेम जैसे अपने इंडिया में उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश के होते हैं ना पहाड़ी इलाके, वैसी है भाई। दोनों तरफ मस्त एकदम ग्रीनरी ग्रीनरी है और चढ़ाई चढ़ रहे हैं उतर रहे हैं, टर्न्स आ रहे हैं, गड्ढे ठीक है, मतलब पहले ज़्यादा थे, अभी तो हल्के फुल्के कम हो गए हैं। अब देखो यार इन एरिया में ना यही होता है कि गवर्नमेंट जितनी मर्जी रोड बना ले, बट एक बार तगड़ी बारिश आई तो लैंडस्लाइड होती है, फिर मतलब रोड टूटने लग जाती है। इसलिए ऐसे जो रास्ते होते हैं ना वहाँ पे रोड्स को मेंटेन रखना बहुत मुश्किल है।
हो गया फारिग लड़के के निकाह से?
कंस्ट्रक्ट कंस्ट्रक्ट तो कोई भी देश कर देता है आराम से, लेकिन उसको मेंटेन नहीं कर पाते क्योंकि टूट फूट ज़्यादा होती है। अब जैसे नेपाल का एग्जाम्पल ले लो, वहाँ भी यही सीन था, लाओस में भी यही सीन लग रहा है मुझे, पर चाइना में भाई मानना पड़ेगा, समझ रहे हो, तगड़ी लेवल की रोड थी भाई साहब। बारिश अचानक से इतनी तेज हो जाती है, शोर की वजह से डर सा लग जाता है, ये क्या हो गया भाई साहब। बस लैंडस्लाइड नहीं होनी चाहिए कहीं पे भी, बाकी बारिश तो आती रहे, कोई नहीं भाई, धीरे धीरे पहुंच ही जाएंगे करते करते। भाई सब जैसी पहाड़ से नीचे उतरे थोड़ा सा बारिश बिल्कुल रुक गई, मतलब आ रही है हल्की फुल्की आ रही है बूंदाबांदी, और ऊपर तो भाई साहब ऐसी आ रही थी खतरनाक। तो वही सीन हो रहा है भाई, जैसे जैसे ऊपर जाएंगे बारिश तेज़ होती जा रही है, नीचे आ रहे हैं तो स्लो। एंड इस तरह के काफ़ी सारे ना गाँव आ रहे हैं छोटे छोटे भाई, यहाँ पे रेस्टोरेंट्स भी बने हुए हैं, मतलब रेस्टोरेंट वो प्रॉपर वाले तो नहीं, ढाबे टाइप के है भाई, बट वो ये यहाँ का लोकल खाना ही मिलेगा। तो अभी रुकेंगे थोड़ा, एक डेढ़ घंटे बाद देखते हैं भाई कुछ है हमारे लायक इस देश में खाने का, या फिर वही अपने इंडियन फूड पे ही डिपेंडेंट रहना पड़ेगा हमें, जो हम पैकेट वाला लाए हुए हैं। अगर आप मेरे से पूछो ना भाई, मतलब ये इंटरनेशनल ट्रिप्स जो होती है, चाहे रोड ट्रिप हो चाहे वैसे वाली ट्रिप हो फ्लाइट से, उनमें सबसे बड़ा चैलेंज क्या होता है, तो वो होता है भाई खाने का, और कुछ नहीं होता हम इंडियंस के लिए। दूसरे देश वाले तो भाई कुछ भी तरह का नॉन वेज खा लेते हैं, आपको पता ही है, बट हमारे लिए प्रॉब्लम हो जाती है। और जो बिल्कुल ही कट्टर वाले भाई वेजिटेरियन है, जो अंडा तक नहीं खाते, उनकी तो भैया बैंड ही बजेगी समझ लो फिर। क्योंकि इंडियन रेस्टोरेंट जो होते हैं ना वो आपको मेन मेन सिटीज़ में तो मिल जाएंगे, बट इस तरह के भाई छोटे छोटे शहरों में या गाँव में कहाँ इंडियन रेस्टोरेंट मिलेगा आपको। तो फिर तो आपको अपना ही गुजारा करना पड़ेगा, खाना लेकर आओ या तो फिर यहीं खाओ कुछ भी। इनका समस्या तो है भाई, है क्यों, सही बात है, बट समस्या छोड़ो भाई, ग्रीनरी देखो। और ग्रीनरी का राज आपको पता चल ही गया होगा, इतना ज़्यादा मतलब ये साउथ में है पूरी कंट्री, नीचे की तरफ बिल्कुल। और साथ ही साथ में देख लो बारिश वारिश भी, जनवरी है इस वक्त, ठंड तो नहीं लग रही इतनी, पर बारिश प्रॉपर है यहाँ। भाई साहब पूरा का पूरा ट्रक पलटा पड़ा। मैं कह रहा था ना ये बारिशों में काफ़ी ख़तरनाक हो जाता है सीन, और ये मुझे लग रहा है ताज़ा ताज़ा ही पलटा है भाई। ओ हो हो हो, कट लेते हुए। एक तो भाई ट्रक वालों के चुल भी तो होती है ओवरटेक मारने की, पता नहीं बहुत ज़्यादा गंदा पलटा है। होपफुली सेफ हो भाई सब, गाँव वाँव नहीं था साइड में, वरना तो घरों में ही घुस जाता किसी के। स्लो स्लो चला रहा हूँ भाई मैं तो, अट्ठाईस तीस ऐसी स्पीड में, कोई नहीं, कल पहुँच जाएंगे एक दिन लेट, बट आराम आराम से सेफली।
भाई साहब यहाँ के वेदर का तो कुछ नहीं पता, कभी भी बारिश शुरू हो जाती है, अभी रुकी थी और अब फिर शुरू होगी। और राइट में देखो आपको दिख रहा है इंद्रधनुष, भाई रेनबो निकला हुआ है, क्योंकि सूरज एकदम से आ गया ना और पानी मतलब बारिश गिर रही है, तो इसलिए फिर ये देखो भाई सामने हो गया है जाम थोड़ा सा, वो रेड वाले ट्रक वाले भाई साहब निकाल नहीं पा रहे यार, ये ब्लर हो रहा है। हाँ ये देखो भाई, तो अब ये पीछे कर रहे हैं ताकि वो निकल सके, इसकी वजह से भाई पूरा लंबा पीछे तक जाम लग गया, दिख नहीं रहा आपको। खैर पाँच मिनट तो हो गए हमें खड़े हुए, let's see. बाकी भाई 228 किलोमीटर अभी भी बचा है, यानी कि आप देख लो भाई 62 किलोमीटर हमने करा है सिर्फ दो घंटे में, 30 की एवरेज स्पीड से चला पा रहे हैं। हालत ख़राब हो जाएगी आज तो, पर मज़ा आ रहा है सच बताऊँ ना, चाइना के हाईवे देख देख के बोर हो गए थे, अब थोड़ा ग्रीनरी ग्रीनरी दिख रही है, बारिश दिख रही है, तो मज़ा आ रहा है सही में। एक ये छतरी वाले भाई साहब गए हैं कुछ सुलह करवाने के लिए कि निकल सके किसी तरह से, जल्दी करवाओ भैया। चलो भाई चलो, किसी तरह से हो गया जल्दी, मुझे तो लगा लंबा टाइम ना लग जाए कहीं, पर वो छतरी वाले भाई साहब समझदार थे, अच्छे से निकलवा दिया उन्होंने भाई टाइमली। तो जी आज लाओस का पहला चेक पोस्ट आया, यहाँ पे हमारे पासपोर्ट, हमारा जो इंश्योरेंस मिला था बॉर्डर पे वो, और एक स्लिप कटी थी, आरसी, और वीज़ा नहीं मांगे, ड्राइविंग लाइसेंस मांगा, तो वो सब चेक करा, दो मिनट के लिए चेक करा, फिर कहते हैं जाओ, बस इतना ही था। कह रहे where are you from, English आती है भाई यहाँ पे तो लगभग सबको, तो दिक्कत नहीं होगी अब इन देशों में ज़्यादा। चाइना में तो बड़ी बैंड बसती थी, तो मैंने कहा इंडिया से, तो कह रहे कहाँ जा रहे हो, मैंने कहा ऑस्ट्रेलिया, कह रहे ओ ऑस्ट्रेलिया, मैंने कहा यस ऑस्ट्रेलिया। <laughs> चलो जी, वो देखो भाई लेफ्ट साइड में पोस्ट दिख रहा है ना आपको, पता नहीं आर्मी है ये लाओस की या फिर पुलिस है, वैसे ड्रेस से तो आर्मी लग रही है ना। तो यहाँ पे कुछ नहीं, नोट वोट नहीं करा इन्होंने कुछ भी, बस सिर्फ डॉक्यूमेंट चेक करे और कहते जाओ। तो मैंने कहा ठीक है जी जा रहे हैं हम। ये देखो टोयोटा की हाईलैक्स भाई मस्त लगती है यार मेरे को हाईलैक्स, लेने का तो मन है मेरा बहुत ज़्यादा, लेकिन महंगी है बड़ी। अभी घर वर की कंस्ट्रक्शन चल रही है तो पैसा सारा वहीं जा रहा है भाई, एक बार वो हो जाए फिर सोचते हैं कुछ बढ़िया सा। गांव वगैरह ही आए जा रहे हैं भाई, कुछ खाने पीने का तो जुगाड़ मिल नहीं रहा यहाँ पे, बड़ा सा छोटी मोटी दुकानें और ग्रोसरी स्टोर्स ही है। और सही बताऊँ ना मेरे को फील ही नहीं आ रही कि भाई मैं लाओस में चला रहा हूँ, ऐसा लग रहा है इंडिया का ही कोई पहाड़ी इलाका है जहाँ पे मैं ड्राइव कर रहा हूँ। सड़कें, आसपास के घर वर सब कुछ सेम भाई, बस लोगों की आप शक्लें देखोगे वो चेंज है, तो मतलब पता नहीं अलग सी फीलिंग है। अभी हो सकता है हम थोड़े शहरों में जाए तब लगे कि हाँ आए हैं लाओस में। चाइना में तो जैसे बिल्कुल ही भाई आसपास का सब कुछ ही अलग था, तो इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह, बट यहाँ पे तो पूरी इंडिया वाली फील आ रही है। क्यों, आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताना ज़रा। बादल देखना ऊपर भाई तगड़े हो रहे हैं, और ये झोपड़ी सी देखो क्या मस्त लग रही है, इसमें भी रहने का मन करता है एक दिन तो। <laughs> इंटरनेट वगैरह नहीं मिले-, मिलेगा, बिजली भी शायद ना हो, नहीं बिजली तो है भाई, तार जा रही है देखो घर के अंदर। तो अभी हमें याद आया कि हमारे पास सेब पड़े हैं भाई, तो सेब धो के यही खा लेते हैं, एक एक कुछ तो पेट में जाए, because an apple a day keeps भूख अवे। <laughs> नो डॉक्टर। पानी तो बहुत है अपने पास, भर भर के पेटी है, आए हाय। हाँ हाँ भाई पाँच घंटे का सफ़र है, रात के साढ़े नौ बजे पहुँचेंगे, तो लग नहीं रहा मुझे आज जा पाएंगे, क्योंकि मैं मैक्स टू मैक्स भाई बस साढ़े छः या सात बजे तक ड्राइव करूँगा और साढ़े चार ऑलरेडी बज गए। तीन घंटे में मेरे हिसाब से एक सौ दस एक सौ बीस किलोमीटर कवर कर पाऊँगा आज, तो सौ किलोमीटर बचेगा, वो कल कर लेंगे, इतना कोई टेंशन नहीं। क्या मस्त मौसम हो रहा है भाई, एकदम तगड़े वाला, बट दिन दिन में ही अच्छा लग रहा है, अंधेरा होते ही फिर फटनी लग जाएगी। तो बेटर है भाई जितना हो सके उतना खींच लेते हैं डिस्टेंस। चलो जी पेट पूजा डन। और ये गाड़ी में ही रख लूँगा भाई, ऐसे रोड पे फेंकना सही नहीं। वैसे तो काफ़ी गंद मचा पड़ा है यहाँ पे ऑलरेडी, आप देखोगे ना कूड़ा कचरा, पर ठीक है हमारा फ़र्ज़ बनता है भाई कि अपने देश को भी साफ़ रखें और जिस देश में घूमने जा रहे हैं उसको भी साफ़ रखें। तो किसी थैली में रख देते हैं और जब डस्टबिन मिलेगा फेंक देंगे। और इस घर में से तो अंकल जी आ गए, देखना हमें ही देखे जा रहे हैं अंकल जी। और ये देखो भाई गाड़ी के टायर पूरे रेड हो गए हैं यहाँ की मिट्टी की वजह से, और ये साइड भी पूरी की पूरी भाई गंदी हो गई, पीछे से भी देख लो हालत होए होए भाई साहब। ये भाई साफ कर देते अच्छे से। जय श्री राम। चलो जी। अरे डोगी महाराज तुसी कित्थे आ गए हैं? सेब खाओगे महाराज जी? पता नहीं डाल दूँ और खाए ना फिर वेस्ट हो जाए। बिस्किट्स पड़े तो है, बिस्किट देते हैं। हेलो हेलो <laughs> आंटी जी हेलो बोल रही है जाते जाते। काफ़ी लोग कहते हैं यार अपनी गाड़ी को साफ़ रखा करो, धोया करो रोज़। यार देखो ट्रैवल करते करते ना ये सब करना पॉसिबल नहीं होता। किसी दिन हम ब्रेक पे है या थकान नहीं हो रही तो, तो हम चलो कर भी दे ये सब, बट रोज़ रोज़ करना भाई नहीं है मेरे बस की तो सही में, क्योंकि भाई हमें बहुत काम होते हैं, खाली गाड़ी का साफ़ करना ही नहीं। पूरे दिन देखो मुझे ड्राइव करनी होती है, पूरे दिन हमें शूट करना होता है, रात को होटल जाके एडिट करो, थंबनेल बनाओ, व्लॉग को अपलोड करो, नेट ढूंढो, उसके लिए शेड्यूल करो, तो वैसे ही हम थक जाते हैं भाई पूरे दिन में, तो गाड़ी को कहाँ साफ़ करें। और ऊपर से इन जैसे देशों में अगर साफ़ कर भी लेंगे तो आप खुद देखो ना भाई कितनी जल्दी गंदी हो जाती है, क्या फ़ायदा अगर आज हम इसे धुलवा लेते अच्छे से, यही हालत होनी थी इसकी जब भी, अब भी ऐसी है तो क्या मतलब है ना। सही बात है कि नहीं है? दिमाग तो बहुत है मेरे अंदर भैया, ऐसी थोड़ी मैं Indian backpacker हूँ। यहाँ देखो भाई इस तरह की दुकानें बनी हुई है, सिम कार्ड भी मिल जाती है यूनिटेल की, और भाई यहाँ लॉटरी चलती है, देखो चाइना में भी चलती थी, और यहाँ देखो फर्स्ट प्राइज है स्कूटर शायद से है। <laughs> इस तरह से पर्चियाँ मिल रही है, कपड़े वपड़े भी है भाई ख़रीदने के लिए। और खाने का तो मुझे ऐसा नहीं दिख रहा, सिगरेट विगरेट सब है, बाकी अंडे भी है ये देखो इनके पास। और ये भाई साहब बैठे तो हुए हैं, हेलो how are you यहाँ पे, पर ये बनाने नहीं देंगे शायद से। और मैं सोच रहा हूँ अभी रुक के फ़ायदा भी नहीं है, बारिश फिर आ गई है। लो भाई क्या है, दो मिनट बंद होती है फिर चालू, ये देखना भाई फिर से शुरू हो गई। शिट यार, अब चलो खींचते हैं, कोई नहीं, पौने पाँच हो गए, और ज़्यादा लेट नहीं करना, जैसे कि मैंने बताया ना सात बजे तक रुक जाएंगे कहीं। और अभी तो भाई रोड साफ़ सुथरी लग रही है, मतलब टूटी फूटी नहीं है, देखो प्रॉपर।
तो जी बड़ा मस्त सा नज़ारा दिख गया, थोड़ा सा ही आगे चले थे। ये नज़ारा नहीं है, मतलब गाड़ी तो है ही तगड़ा नज़ारा, बट ये देखो भाई, ओए होए होए क्या खूबसूरत है भाई, मज़ेदार। पूरी ऐसे नीचे देखना दूर दूर तक पहाड़ी और प्रॉपर ग्रीनरी भाई, प्रॉपर जिसे कहते हैं ना, पूरी ही रोड पे भाई हर जगह पेड़ पौधे गजब। और सामने पहाड़ विद बादल, बर्फ़ नहीं है जैसे कि मैंने बताया, इतना ठंडा एरिया नहीं है ये, बट वैसे ग्रीनरी बहुत है। क्रेजी यार, क्या नज़ारा है। तो यहाँ पे फोटोज लिया मस्त मस्त गाड़ी के साथ, और साथ ही साथ में भाई Instagram के लिए एक तगड़ी सी रील भी बनाई है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो, यूजर नेम आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये वाइपर तो लगातार भाई सुबह से चल ही रहा है, बंद करने की नौबत ही नहीं आ रही इसको तो, क्योंकि बारिश आए जा रही है आए जा रही है। चलो भाई चलो जल्दी आओ, let's go भाई, अब ज़्यादा देर हो रही है, खाया भी नहीं हुआ और अंधेरा होने वाला है, फालतू में फंसना नहीं है हमें, टाइम से पहुंचना है भैया कहीं भी। भाई पिछले 25-30 किलोमीटर से तो रास्ते काफ़ी साफ़ है, मतलब सड़कें प्रॉपर बनी हुई है भाई, कोई गड्ढे वड्ढे नहीं मिले, बट रास्ता वही है पूरा पहाड़ी का। और ऊपर से अब तो भाई अंधेरा होना शुरू हो गया है, छः बजे ही बताओ। वहाँ चाइना में सात साढ़े सात बजे अंधेरा होता था, लेकिन यहाँ पे मतलब हो सकता है यहाँ पे अंधेरा ना हो, बादलों की वजह से ही छुपा हुआ हो, क्योंकि बारिश आ रही है ना अब। पता नहीं कल देखेंगे कि कितने बजे सनसेट होता है यहाँ पे एक्चुअल में। अभी तो यार बस देख रहे हैं कोई शहर वहर आ जाए बड़ा सा तो रोक के फिर होटल वोटल ले ही लेते हैं, क्योंकि रात को मैं चलाना नहीं चाहता, आपको बताया ही था, वो भी First Day ऐसे किसी कंट्री में। रास्ता तो भाई 167 किलोमीटर बचा है और इसमें तो दिखा रहा है चार घंटे ऑलमोस्ट। एंड यही रास्ता जब हम चाइना की सड़कों पे थे ना भाई, पीनट्स, मतलब ईजी समझ लो एक डेढ़ घंटे में मैक्स कवर हो सकता था 160 170 किलोमीटर, और यहाँ पे बताओ चार घंटे ऑलमोस्ट ट्रिपल भाई।
और सर भी दर्द हो रहा है अब तो थोड़ा थोड़ा ना, ऐसे ऐसे चक्कर से आ रही है, चक्कर तो नहीं आ रहे मतलब मोड़ की वजह से बस सर दुख रहा है थोड़ा सा। ऑल्टीट्यूड हालांकि इतना नहीं है, 700-800 मीटर की हाइट पे है, क्या ही होता है भाई ये है। हम तो माउंट एवरेस्ट बेस कैंप पे हुए हैं 5300 मीटर, ये तो पीनट्स पीनट्स। <laughs> ये तो चलो अभी सुख आ गया भाई कि रोड ख़राब नहीं है, वरना मेरी कमर की बैंड बज रही थी उन गड्ढों वाली सड़कों पे। अब थोड़ी प्लेन प्लेन है, बस ये ही है कि टर्न्स है तो इसमें थोड़ा ध्यान से चलाना पड़ रहा है कि आगे से ट्रक व्रक ना आ रहा हो कोई एकदम से। भाई एक तो यहाँ के जो ये शहर है, छोटे छोटे या गांव हैं, पूरे सुनसान है। ये तो चलो फिर भी चहल पहल लग रही है, लेकिन इससे पहले 10-15 गांव आ चुके हैं इतने ही साइज़ के, सब बंद भाई, मतलब 7:30 बजे ही बंद रात के। तो अब ये राइट दिखा रहा है गूगल मैप ना यहाँ से, तो अभी तक तो धोखा दिया नहीं आज गूगल मैप ने, मुझे लगा था धोखा ना दे दे। और ये गूगल मैप पे बिल्कुल स्ट्रेट रोड दिखा रहा है भाई, तो मतलब मुझे ऐसा लग रहा है अब पहाड़ जो है ना वो ख़त्म हो जाएंगे और ये सीधा सीधा। अरे यार बहुत चीज़ें मिल रही हैं, लगाता हूँ साइड में। हाँ यहाँ पे है भाई 3-4 दुकानें। इस दुकान पे तो खैर अपने काम का नहीं है कुछ, वहाँ पे दिख रही थी मुझे 2-4 चीज़ें, देखते क्या क्या है इनके पास भाई। उधर भी देखो सामने है पेस्ट्री वेस्ट्री कुछ भी मिल जाए। ये क्या क्या अजीब चीज़ें मिल रही है, नूडल्स वूडल्स ही है यहाँ तो लग रहा है ना। देखो ये सब चिप्स कुरकुरे वगैरह मिल रहे हैं, मतलब वो वाले चिप्स कुरकुरे नहीं पर इनके वाले। ये भाई अच्छा सा लग रहा है देख के तो, बस मीठा मीठा ना हो। एक पैकेट ये लेते हैं, ट्राई करते हैं, टेस्ट अच्छा हुआ तो 3-4 ले लेंगे रास्ते के लिए ना। बाकी पेप्सी वेप्सी तो सब कुछ है ही यहाँ इनके पास। और यहाँ क्या क्या मिल रहा है ये भाई देखना, लेज भी है इनके पास, बस अलग सा लिखा हुआ है कुछ, एल एच है पता नहीं क्या। मेरा मन कर रहा है अभी नटखट खाने का, ओ एस खाने का, वो चीज़ें मिल जाए ना, तैड़ पैड़ हो जाए ज़िंदगी। ओ ब्रेड भी है इनके पास भाई, देखो पत्ते से बेच रहे हैं कुछ कुछ भाई। ये मीठा एरिया लग रहा है मुझे, मीठी वाले बंद। कॉर्नेटो भी मिल रही है भाई, क्वालिटी वॉल्स की मैग्नम भी मिल रही है। तो चलो एक एक आइसक्रीम ही गटका लेते हैं, कुछ तो जाएगा पेट में। और ये कौन सी है, ये भी अच्छी है। तुम्हें कौन सी लेनी है, कॉर्नेटो?
हम्म।
इसको कॉर्नेटो लेनी है भाई, दो ये ले लेते हैं। कैश है ना, देख लो पहले कितने नोट है।
है, है। अरे बहुत है।
हाँ 65,000, 1 लाख का दे दो नोट। देख रहे हो भाई 65,000 की है ये तीन चीज़ें। एक्चुअल में लाओस की जो करेंसी है वो है लाओस किप, के I P करके। एक रुपये इंडिया के जो है यहाँ के 233 किप के बराबर है। तो ये 60,000 किप का आया है मोटा मोटा। अगर आप डिवाइड कर लो 232 रुपये से, तो कितने 300 रुपये के आसपास का सामान होगा शायद से, मुझे जहाँ तक लग रहा है अंदाज़ा ऐसी कैलकुलेशन। कितना है ये, 10,000 क्यों दे रहे हो, 1 लाख का दो ना।
एक लाख शायद है नहीं अब।
ये रहा ना, 1 लाख ही तो है, 1 लाख ही है ना। 65, ओके ओके।
एक लाख थोड़ी है ये।
ये कितना? पाँच लाख पचास हज़ार और दस हज़ार, साठ हज़ार ही हुए तो दस हज़ार का और पाँच हज़ार ये रहेगा, पैंसठ हज़ार हो गए एक बस। ओके thank you. Try कर रहा हूँ भाई सही में, अगर टेस्ट जो मैं सोच रहा हूँ दिमाग में वही हुआ अच्छे वाला तो चार पांच पैकेट उठा लेंगे। हाँ मतलब मीठा मीठा सा ना हो यार, वो मसाला सा होना चाहिए थोड़ा। हे भगवान जी प्लीज़। एग्जैक्ट तो नहीं है वो, बट मीठा भी नहीं है, बीच का है, अच्छा है, खाने लायक है। एक ही पैकेट बहुत है, दूसरा नहीं अभी। उसी दुकान के सामने वाली दुकान पे एक ये भुजिया सी लग रही है, मुझे तो लग रहा है अच्छी टेस्ट नहीं होगी, सोहन कह रहा है अच्छी होगी तो एक पैकेट ले लेते हैं। और यहाँ पे क्रीम रोल भी मिल रहे हैं भाई, ये देखो जी, पंजाब में मैं बहुत खाता था भाई ये क्रीम रोल, टेस्टी तो होते थे, अंदर क्रीम भरी हुई है मीठे मीठे। पर ये छः का पैकेट है यार, एक दो पीस मिल जाते ना, मन तो बहुत कर रहा है खाने का मेरा। छोटा पैकेट नहीं है क्या कोई? ओ आम मिल गए भाई, आम मिल गए, आम मिल गए भाई। चलो ये ले लेते हैं थोड़े से, इसको भी ले ही लेते हैं। ये देखो भाई इमली शेल वाली मिल रही है, इसको तोड़ोगे तो अंदर खट्टा खट्टा मिलेगा मस्त। And this how much? Momos नहीं है आम, मोमोज बोले ना इन्होंने, कह रहे मोमोज। चार आम ले लेते हैं भाई, काफ़ी रहेंगे, एक एक वैसे ही खा लेंगे, एक एक मैंगो शेक। चार बोतल वोट का काम मेरा रोज का। ये चार चार, एक दो तीन चार, चार बोतल वोट का काम मेरा रोज का। अच्छा जी किलो है भाई, कितने किलो है पता नहीं कितना, पैसे मांगेंगे दे देंगे हम तो, पैसे है भी इतने। चलो दिखाओ, how much total या। और एक वो पैकेट। थोड़े कंफ्यूजिंग से लग रहे हैं लोग, पता नहीं क्यों <laughs> समझ नहीं आ रहा है तो इनको कुछ। एक पैकेट भी तो था, भुजिया, भुजिया हम बोलते थे भुजिया इंडिया में, क्या भुजिया? भाई का कोई रिएक्शन ही नहीं है। मम्मी ने मारा है क्या आज? है भाई सिक्सटी थाउजेंड मम्मी ने मारा आज? हाँ हाँ मम्मी ने मारा आज, नहीं मारा है। दो साठ हज़ार दे दो भाई, यहाँ भी साठ हज़ार। हम भाई खाने के लिए भटक रहे थे अलग अलग जगहों पे, तो इन आंटी जी ने मदद करी, कह रही आ जाओ। तो इनके पास तो सारा ये नॉन वेज ही है, तो मैंने इन्हें कहा कि हम कुक कर सकते हैं क्या, ट्रांसलेट करके बताया, तो ये मान गए भाई। तो अब फाइनली अपनी मैगी बना लेते हैं एक। मतलब देख रहे हो भाई, अच्छे लोग भी होते हैं दुनिया में, हेल्प कर देते हैं। ऑब्वियसली अगर ये पैसे लेंगे तो ठीक है, नहीं लेंगे तो हम ज़बरदस्ती देकर जाएंगे भाई। कढ़ाई अपनी यूज़ कर लेते क्योंकि इनके बर्तन तो ये पता नहीं, गैस है, गैस में इंडक्शन रहने दो। उनके पास भी भाई इंडक्शन टाइप का कुछ था, बट हमारी कढ़ाई उसमें चल नहीं रही थी, तो हमने अपना ही इंडक्शन निकाल लिया और मैगी बनाना शुरू करते हैं भाई अब बस। भाई सही में ना इस ट्रिप में तो ना भाई सही में मैगी ने हमारा बहुत साथ दिया। अगर मैगी ना होती ना तो हम भाई भूखे मर जाते। अब बताओ सुबह से भाई निकले हुए रात के आठ बज रहे हैं, कुछ नहीं खाया हुआ, खाली पेट एक सेब के सहारे जिंदा है बताओ। और अब एक आइसक्रीम खाई थी तो अब कुछ तो जाएगा पेट में। लो जी लो, मैगी जो है वो रंग आना शुरू हो गया है। नमक मिर्च कुछ नहीं डाला, बस जो इसके साथ पैकेट आते हैं वो ही डाले हैं मैंने। लो जी टेस्टी टेस्टी मैगी रेडी। हाँ भाई सही है, सिस्टम है बढ़िया है।
बढ़िया है, मिलने से तो अच्छा ही है।
हाँ पेट भर जाएगा अच्छे से। हाँ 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 वेट नहीं हो रहा भाई, धमाधम ठूसने दो बस अब। हम्म गजब भाई, इन्होंने यहाँ के तीस हजार लिए, यानी इंडिया के लगभग सौ रुपये लगा लो आप, सही है, ज़्यादा नहीं है ना। तो भाई अभी अभी पता चला था इनके पास ना रूम भी अंदर, इतने हाई फाई नहीं है बट ठीक है। इंडिया के एट हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़, यहाँ के दो लाख लिप का, लिप या किप किप का, हाँ। तो मैंने सोचा अब यार ढाई घंटे रात को ड्राइव करने से अच्छा यहीं रुक जाते, कल बचा हुआ डिस्टेंस कवर कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी अपने को। पहले बस मैं सोच रहा था कि पार्किंग मिलेगी या नहीं मिलेगी, बट इनके पास पार्किंग भी है प्रॉपर। और देखना भाई गाड़ी का रंग ही बदल गया पीछे से, लग रही है कहीं से ब्लैक कलर है, ऐसा लग रहा है वो खाकी कलर मिट्टी कलर हो गया है। चलो आओ पार्क कर देते हैं इसको फटाफट से। भाई मार्केट तो खुली हुई है यहाँ की ना पूरी रात को भी। इनके गेस्ट रूम के बिल्कुल बैक साइड में इन्हीं की पार्किंग है ये, बढ़िया। अरे यार कवर्ड है, चलो बढ़िया। हाँ बस अब रात को गाड़ी सेफ रहेगी भाई, अपने को दिक्कत नहीं है। ये देखो ये नाम है इनका, फोर्थ लिखा है ये, Fort Singhamyong guest house and restaurant. चलो जी आ, बढ़िया भाई जगह मिल गई है, खतरनाक लेवल। चलो जी चलो चल के रेस्ट करते हैं। चलो जी, और ये देखो पीछे पार्किंग से ही गेट है भाई हमारे रूम का। जैसे कि मैंने बताया ठीक ठाक सा रूम है, ज़्यादा ऐसे एक्सपेक्ट मत करना भाई कि नेक्स्ट लेवल का कुछ होगा यहाँ पे। बट आंटी जी है बड़ी सही भाई, cooperative. Thank you, good night. ये देखो भाई ये बाथरूम बना हुआ है, गीजर वीजर लगा रखा है, टॉयलेट सीट इंग्लिश है और जेट स्प्रे है भाई सबसे मेन, ये देखो जेट। और ये रूम है भाई, दो बेड लगे हुए, सिंगल एसी भी लगा जो चलता है और ठीक है। अब देखो अपने को क्या जरूरत होती है, एक साफ वॉशरूम की और वाईफाई की। वाईफाई इनका तगड़ा है, मतलब इतने छोटे से गांव में भी तगड़ा वाईफाई दे रखा है भाई, बढ़िया। ये देखो स्पीड टेस्ट करता हूँ, 58 एमबीपीएस भाई, क्रेजी। प्राइस भी काफी सही है, मतलब वही साढ़े आठ सौ रुपये मिल गया। तो चलो यार इस वाले ब्लॉग के लिए इतना ही रखते हैं। First Day हमारा लाओस में बढ़िया रहा, काफी गड्ढे आए, काफी बारिश आई, बट एट दी एंड मजे से ड्राइव करी हमने। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, till then good bye and as always तीखे रास्तों पे नहीं पड़ना फीका। बाय।